हेलो फ्रेंड दिताज के रिशनस मैं आपका स्वागत है एधेखें आज मैं आपके लिए यह ढिजाइन लेकर आहीं हूँ यह निच्चे से बॉडर का डिजाइन है यह मैंझे यह मैंने फंदे जो हैं यह मेरे मैं कार्डिगन बना रही हूँ यह 45 फंदे मेरे इधर हैं और 13 फंदे मैंने इधर बोर्डर में इस तरह से लिए हुए हैं यह देखिएगा यह डिजाइन मेरा ओल्रेडी चैनल पर है इसको आप सर्च करके देख सकते हैं स्टार्ट करते हैं फर्स्ट स्लाई से मैं आपको यह बताती हूँ यह मैंने जो है यहाँ पर 30 फंदे लिए हैं यह मैं 13 फंदों में आपको बना कर बता रही हूँ सबसे पहले क्या करेंगे कि ये उल्टी साइड है हमारे उल्टी साइड से डिजाइन स्टार्ट होगा उल्टी साइड से फर्स्ट स्लाई जो है हमने अपने सीधी बनाई है बनानी है फर्स्ट स्लाई हम सीधी बनाएंगे इस तरह से उल्टी साइड से wrong side ,wrong side से हम इस तरह से सीधी बनाएंगे यह पूरी सलाई में इस तरह से सीधी सीधी बनाऊंगे यह टोटल मैंने जो है उल्टी साइड से सीधी और सीधी साइड से उल्टी और फिर उल्टी साइड से सीधी टोटल तीन सलाईयां मेरको बनानी है तीन सलाईयों के बाद मैं आपको ये दिखाते हूं ये देखे फ्रेंड्स ये टोटल तीन सलाईया मैंने उल्टी तरफ से सीधी और सीधी तरफ से उल्टी करके complete कर ली है अब ये सीधी साइड है हमारी fourth row अब fourth row में क्या करना है सबसे पहले ये वाला फंदा मैं ऐसे ही लोंगे उसके बाद ये एक फंदा बनाऊंगे सीधा उसके बाद धागा आगे करेंगे जाली डालते वे तेरा फंदे बनाऊंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा तेरा फंदे बनाएं फिर धागा आगे किया फिर से जाली डालते वे तेरा फंदे बनाने हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा तेरा फंदे बनाएं फिर धागा अपनी साइड किया फिर जाली डालते वे ये लास्ट के दो फंदे एक और ये एक फंदा हम इस तरह से उल्टा लेंगे फिर ये हमारी फिफ्त रो उल्टी साइड ये देखेगा इसमें क्या करना है ये पहला फंदा ऐसे ही लूँगे उसके बाद धागा अपनी साइड करेंगे एक फंदा ये उल्टा बनाएंगे ये उल्टा बनाया फिर ये जाली वाला फंदा भी हमने अपना उल्टा बनाना है उसके बाद फिर जाली वाले के बाद ये फंदा भी हमने अपना उल्टा बनाना है ऐसे फिर धागा पीछे करेंगे तीन फंदे सीधे बनाएंगे यह देखिए, एक, दो, तीन, यह तीन फंदे हमने अपने सीधे बनाए, फिर धागा अपनी साइड किया, फिर एक फंदा उल्टा बनाया, फिर धागा पीछे किया, फिर तीन फंदे हमने सीधे बनाने हैं, एक, दो, फिफ्त रो है उल्टी साइड, एक, दो, और एक, तीन, तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी साइड, फिर एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, ये देखिए, तीन फंदे सीधे बनाएं, फिर धागा अपनी साइड, फिर अब ये एक फंदा उल्टा, और एक ये जाली वाला फंदा उ लता यह 3 फंदे यहां उल्टे हो गए हैं बीच का पार्ट है यह उसके बाद फिर यह 3 फंदे सीधे एक दो देन सीधे फिर दागा पीछे फिर तीन फंदे सीधे दो थीन फिर ठागा पीछे तीन फंदे सीधे एक, दो, तीन फिर धागा अपनी साइड ये जाली वाल एक फंदा उल्टा और एक ये जाली वाला फंदा उल्टा और लाश्ट के ये दोनों फंदे हमने सीधे बनाने हैं लाश्ट में जो फंदे आएंगे वो सीधे बनेंगे उसके बाद 6th row सीधी side अब क्या करना है ये देखीगा पहला फंदा लिया फिर ये दूसरा फंदा सीधा बनाया फिर ये जाली वाला फंदा भी हमने सीधा बनाना है उसके बाद ये वाला फंदा भी हमने अपना सीधा बनाना है जाली वाले के ये जाली वाला फंदा सीधा ब उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे बनाएं, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, दो, तीन, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड, फिर ये जाली वाला फंदा जो है हमने इस तरह से जाली डालते वे बनाना है, एक, फिर धागा अपनी साइड, फिर ये फंदा भी हमने ऐसे जाली डालते वे सीधा बनाना है, पहले यहां हमारी एक जाली थी, अब हमारी यहां दो जाली आ गई है अब तीन फंदे जो हैं हमने अपने उल्टे बनाने हैं देखें तीन फंदे उल्टे बनाए फिर एक फंदा सीधा बनाया फिर तीन फंदे उल्टे बनाए फिर एक फंदा सीधा फिर तीन उल्टे एक दो तीन और एक फंदा ये सीधा अब ये जाली वाला फंदा जो है हमने अपना एक फंदा जाली डालते वे इस तरह से सीधा बनाना है और फिर लाश्ट के ये दो फंदे अब ये देखेगा सेवंत रो है ये अपनी उल्टी साइड ये पहला फंदा ऐसे ही लिया उसके बाद फिर ये दो फंदे हमने उल्टे बनाए और ये जाली वाला फंदा हर बार उल्टा बनेगा ये देखे जाली वाला उल्टा बनाया फिर इससे आगे वाला भी उल्टा बन एक फंदा उल्टा, तीन फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, तीन सीधे, फिर एक उल्टा फंदा फिर ये जाली वाले फंदे हमने एक दो तीन तीनों फंदे जाली वाले उल्टे बनाने हैं और एक ये जो इदर सीधा है वो उल्टा ही बनेगा ये देखिए ये टोटल हमारे पांच फंदे उल्टे बने हैं अब तीन फंदेगे हमारे सीधे और एक यह उल्टा तीन सीधे एक उल्टा तीन सीधे एक उल्टा और एक ये जाली वाला फंद भी उल्टा और ये लास्ट में उल्टे फंदे अब एक तरो पर आ गए हैं देखिए एक तरो सीधी साइड अब इसमें क्या करना है सबसे पहले ये वाला फंद हम ऐसे ही उतारेंगे उसके बाद ये एक फंद जो सीधा था दो फंदे ये हमारे एक ये जाली से बढ़ावा है और एक ये जाली वाला फंदा सीधा बनाना है ये अब यहाँ पर ये देखिए ये तीन फंदे हमने सीधे बनाए फिर धागा अपनी साइड किया अब एक फंदा ये जाली डालते वे बनाएंगे इस तरह से फिर धागा अपनी साइड किया फिर ये वाला फंदा जो है देखिए जाली डालते वे सीधा बनाना है ऐसे फिर धागा अपनी साइड करेंगे ये तीन फंदे उल्टे बनाने है धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा आगे पीछे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, एट तरो है सीधी साइड, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, अब ये देखेगा धागा अपनी साइड करेंगे और जाली डालते वे एक फंदा बनाएंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे, जाली डाल और अपने साइड करेंगे and बनाते भोस क्रिए अब तीन फंदे उल्टे बनाएंगे एक दो दीन धागा पीछी और रहाएंगे तीन फंदे उल्टे धागा पीछे एक फंदा सीधा और धागा आगे करके जाली वाला फंदा भी ये जाली डालते बनाना है फिर धागा आगे करके जाली वाला फंदा ऐसे बनाना है सीधा और दो फंदे ये हमारे लास्ट के ये देखिए अब 9th row में क्या करना है यह देखेगा 9th row है उल्टी साइड जाली वाले फंदे सारे हमने उल्टे बनाने हैं और बाकी जो फंदे हमारे उदर से उल्टे हैं वो सीधे बनाने हैं यह देखेए एक की जाली वाला फंदा और फिर एक की किनारे वाला फंदा उल्टा और यह बा तीन सीधे दागा आगे एक उल्टा दागा पीछे तीन सीधे दागा आगे ये जाली वाले सारे फंदे हमने अपने उल्टे बनाने हैं इसी तरह से आगे के फंदे बनाएंगे हम अपने और ये पूरी रो हम अब इसी तरह से कम्प्लीट करेंगे ये जाली वाले सारे फंदे हमारे उल्टे आ जाएंगे यह देखिए अब आगे का फिर से तीन सीधे एक उल्टा करके कम्प्लीट करेंगे देखिए टैन्थ रो पर आ गए हैं सीधी साइड अब हमें क्या करना है यह एक फंदा ऐसे ही लेंगे उसके बाद यह एक फंदा जो अब यह जाली से बड़े हुए फंदे हमारे एक फंदा ऐसे लिया फिर धागा अपनी साइड किया जाली डालते वे अब यह फंदा अपनी साइड लिया जाली डालते वे एक फंदा बनाया फिर धागा आगे किया फिर जाली डालते वे एक फंदा बनाया फिर धागा आगे किया फिर जाली डालते वे एक फंदा बनाया फिर धागा आगे करेंगे फिर अब यह एक फंदा इस तरह से पल्टे और ये दो का एक फंदा बना देंगे इदर फिर धागा अपनी साइड करेंगे फिर दो फंदे हम अपने उल्टे बनाएंगे फिर धागा पीछे करेंगे फिर जाली डालते वे इस तरह से दो का एक बनाएंगे फिर धागा अपनी साइड फिर दो फंदे उल्टे फिर धागा पीछे फिर ये वाला फंदा ऐसे पल्टेंगे और दो का एक गीठा वाला फंदा और ये दो का एक करेंगे फिर धागा अपनी साइड करेंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे फिर धागा अपनी साइड करेंगे, जाली डालते वे एक, फिर जाली डालते वे दो, फिर जाली डालते वे तीन, फिर जाली डालते वे चार, फिर जाली डालते वे पांच, फिर जाली डालते वे छे, फिर जाली डालते वे साथ, फिर जाली डालते वे आठ, जाली डालते वे इस वाले फ दो फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, फिर धागा पीछे करेंगे, फिर ये वाले दो फंदे ये खट्टा बनाएंगे, फिर दो उल्टे, फिर धागा पीछे, फिर ये वाले फंदा इस तरह से पल्टेंगे, और दो का एक बनाएंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंग फिर दो फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, फिर एक ये फंदा, ऐसे, फिर जाली डालते वे एक फंदा, जाली डालते वे दो फंदे, जाली डालते वे तीन फंदे, और जाली डालते वे चार फंदे, इसी दे बनाएं, अब दो फंदे ये लास्ट के, यह देखेगा अब हम अपनी 11 तरो पर आ गए हैं सीधी साइड उल्टी साइड अब हमें क्या करना है यह वाला फंद ऐसे ही लेंगे जाली वाले फंदे सारे उल्टे बनाएंगे देखेए यह जाली से बड़े हुए फंदे जो हैं हमने अपने सारे उल्टे उल्टे बनाने हैं इस तरह से उसके बाद यह एक फंदा उल्टा जो इधर सीधा है अब यह दो फंदे रह गए हैं यहां हमारे उल्टे इधर से सीधे एक दो फिर एक फंदा सीधा फिर दो उल्टे दो सीधे एक उल्टा दो सीधे एक उल्टा दो सीधे यह एक उल्टा हो गया अब यह जाली वाले सारे फंदे हमने जो है अपने उल्टे बनाने हैं और आगे के फंदे भी हमने अपने दो सीधे एक उल्टा करके यह रो हम अपने 11th रो कम्प्लीट करेंगे देखे 12th row आ गई है सीधी साइड अब 12th row में क्या करना है यह देखेगा पहला फंदा ऐसे ही लेंगे उसके बाद फिर एक दो तीन अब यह जाली से बढ़े हुए सारे फंदे हमने अपने सीधे सीधे बनाने है यह अपने हमें कोई फंदा नहीं बढ़ाना है यह देखेए सारे फंदे हमने अपने सीधे बनाए जाली से बढ़े हुए अब यह एक यह सीधा फंदा लेंगे इस तरह से पल्टेंगे इसको और दो का एक फंदा बना लेंगे ऐसे अब यह इधर से बनाया अब यह एक यह सीधा फंदा और एक उल्टा फंदा इधर से इस तरह से बना लेंगे यह देखिए यह एक फंदा जो है हमने दो का एक बना लिया है सीधा करके अब धागा अपनी साइड करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे फिर धागा पीछे करेंगे फिर जाली यह एक उल्टा फंदा और एक सीधा फंदा इस तरह से सीधा बनाएंगे फिर धागा अपनी साइड करेंगे फिर एक उल्टा बनाएंगे फिर धागा पीछे करेंगे फिर सीधे फंदे को ऐसे पल्टेंगे और एक उल्टा फंदा और एक सीधा फंदा इस तरह से कर देंगे फिर धागा अपनी साइड करेंगे एक उल्टा फंदा बनाएंगे फिर धागा पीछे करेंगे फिर एक ये सीधा फंदा और एक ये जाली से बढ़ा हुआ फंदा ये दो इस तरह से हम लेंगे और दो का एक कर देंगे फिर धागा ऐसे ही रखेंगे आगे के जाली वाले फंदे सारे हमने सीधे बनाने हैं कोई जाली नहीं डालनी है ये देखेगा सारे फंदे हम सीधे बनाएंगे इस तरह से सारे फंदे सीधे सीधे बनाएंगे जो जाली से हमने बढ़ाए है ये हमारी 12th रो है सीधी साइड अब देखे फिर से वो सीधा फंदा आ गया है अब इसको फंदे को ऐसे पलटेंगे और दो फंदों का ये एक फंदा बनाएंगे एक उल्टा फंदा एक सीधा फंदा फिर एक फंदा हम अपना उल्टा बनाएंगे फिर धागा पीछे करेंगे फिर दो का एक बनाएंगे ऐसे फिर धागा अपनी साइड करेंगे एक उल्टा फंदा बनाएंगे फिर धागा पीछे करेंगे ये दो का एक बना देंगे इस तरह से दो फंदों का एक फंदा बना दिया फिर धागा अपनी साइड कर लिया एक फंदा उल्टा फिर धागा ये पीछे करके सीधा फंदा पल्टा और इसको दो का एक ऐसे बना दिया फिर धागा अपनी साइड धागा पीछे ही रखेंगे बाकी के जाली से बढ़े वे सारे फंद से सीधे बन जाएंगे यह देखिए यह देखे 13 तुरो प्या आगे हैं प्याला फंद ऐसे ही लेंगे यह जाली से बड़े वे फंदे जो हैं हमने अपने इस तरह से सारे उल्टे बनाने हैं ऐसे अब यह इदर से जो सीधा फंदा है और एक यह उल्टा फंदा अब यह यह वला फंदा ध्यान देना है यह वला किनारे वला सीधा फंदा और एक यह इदर से उल्टा फंदा इनको इस तरह से दो का एक करेंगे फिर आगे के दो फंदे दो का एक करेंगे फिर आगे के दो फंदे दो का एक बनाएंगे फिर आगे के दो फंदे दो के एक बना देंगे अब आगे के जाली वाले फंदे इस तरह से उल्टे बनाने हैं अधं ने सारे पंये हम उल्टे बनाएंगे जाली वाले जो जाली से बड़े व皿 हैं यह देखे जाली से बड़े वह सारे पंये हमने अपने उल्टे में बना लिये हैं अब ये इदर से सीधा पंय दिक रहा है यह यहाँ उल्टा है, एक उल्टा फंदा और एक यह सीधा फंदा, दोनों का दो का एक करेंगे, फिर आगे दो का एक करेंगे, फिर इसको दो का एक करेंगे, फिर आगे यह दो का एक करेंगे, इस तरह से यह दो का एक करके, एक, दो, तीन, चार, टोटल, चार, आठ फंदे हमने कम कर दिये हैं, अब ये आगे के जाली से बढ़े हुए फंदे इस तरह से बनाएंगे, देखे, ये देखे, 14 तरह पर आ गए हैं, सीधी साइड, अब हमें क्या करना है, फंदा ये ऐसी ही लेंगे, और एक ये फंदा हमारा जो एक्स्ट्रा था, अब चार फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे बनाएं, फिर धागा इधर ही रखेंगे, फिर दो का एक बनाएंगे, ये देखे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक, फिर दो का एक, दो, फिर दो का एक, तीन, फिर दो का एक, चार, इस तरह से ये टोटल आठ फंदे हमने यहां कम कर दिये हैं, अब धागा ऐसे ही रखेंगे, आगे एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे बनाएं, फिर ये देखे, इन दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे इस तरह से, ऐसे, फिर आगे के ये फंदे हमने अपने, यह देखे, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच फंदे हमने अपने सीधे बनाने हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच फंदे सीधे बनाएं, अब इन दो का एक फंदा बनायां इस तरह से, एक, फिर आगे के दो फंदों का, एक फंदा, दो, फिर आगे के दो फंदों का एक फंदा, तीन, फिर आगे के दो फंदों का एक फंदा, देखे, दो फंदों का एक फंदा, चार, अब ये आगे के चार फंदे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे, और दो फंदे, ये हमारे last के, ये total हमारे उतने ही फंदे रह गई हैं, जितने हमने design start किया था, ये इस तरह से आपका design आएगा, ये देखे, अब फिर से आपने उसी तरीके से start करना है, जैसे मैंने पहले बताया था, ये उल्टी side है, अब उल्टी side से सीधी सीधी सलाई होगी इस तरह से और इस तरह से उल्टी तरफ से सीधी सलाई बनाएंगे इस तरह से ऐसे और फिर सीधी साइड से उल्टी और उल्टी साइड से सीधी तीन सलाईयां कम्प्लेट करके फिर डिजाइन अपना रिपीट होगा यह देखे फ्रेंड्स इस तरह से ही हमारा डिजाइन आएगा देखे प्लीज फ्रेंड्स में इस चैनल को सब्सक्राइब करें वीडिय वच्छम रिट्रे बइबाएं